Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंफॉर्मेटिव, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे ex RAW officer NK Sood साहब, जो कि बहुत ही जबरदस्त और बड़े खुलासे करेंगे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
Point of view. हमारे साथ हैं जी NK Sood साहब, जो कि फॉर्मर रॉ कहना चाहिए रॉ एजेंट तो मैं नहीं कहूंगी, लेकिन रॉ ऑफिसर रह चुके हैं और मुझे क्योंकि आईएसआई एजेंट वो पूरा इंडिया बताता रहता है कहीं ना कहीं से लोग, तो आज मुझे ये चीज बड़ी इंटरेस्टिंग लग रही है कि हम सर से बात करेंगे। साथ साथ सर ऑथर भी हैं, उन्होंने एक बुक भी लिखी है प्राइम मिनिस्टर Modi के ऊपर। बहुत शुक्रिया सर, क्या जा पाए, thank you so much.
Thank you, thank you very much, thank you Arzoo ji.
Sir सबसे पहले इंडिया Pakistan की हम बात शुरू करेंगे। आपको क्या लगता है, बार बार जो कुछ Pakistan में अगर कुछ हो जाता है, किसी किस्म का अटैक होता है, कोई बात होती है, हम फौरन भारत के ऊपर जो है एलिगेशंस लगा देते हैं, और यही कुछ भारत में भी अगर कुछ होता है तो कह दिया जाता है कि जी आईएसआई का हाथ है, और Pakistan से कह दिया जाता है रॉ का हाथ है। सर ऐसा क्यों होता है?
देखिए, ऐसा है, सब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को शिफ्ट करते हैं। अगर हम Pakistan की बात कहें तो Pakistan ने तो बहुत सी चीजें की हैं और उसको क्लेम भी किया। आप 26/11 की बात कर लीजिएगा, क्या हिंदुस्तान ने कभी Pakistan के अंदर ऐसा किया या किसी और कंट्री ने किया है? ये सिर्फ Pakistan है जो काम करता है। फिर Pakistan के अपने आप के जनरल्स देख लीजिए, जनरल परवेज मुशर्रफ, वो कहते हैं जो हमारे जो टेररिस्ट आप कहते हैं ये हमारे हीरोज हैं। तो आपकी तरफ से स्टेटमेंट आती है इस टाइप की, हमारी तरफ से कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं आई। तो दूसरी बात है कि ये चीजें होनी नहीं चाहिए, पीसफुल तरीके से रहो, प्यार से रहो। आज सब कंट्री एक दूसरे से मिलकर रह रही है, लेकिन यहाँ पे 75 साल से यही चला हुआ है, तू तू मैं मैं चल रही है और कोई पीस का अंदाजा नहीं है यहाँ पे। कोई आपस में रिलेशनशिप मुझे लगता नहीं कि ठीक हो पाएगी।
मगर सर एजेंसीज का कहते ये जिम्मेदारी होती है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो जो है एक नजर रखें, चाहे वो आपकी एजेंसी हो चाहे हमारी एजेंसी हो। लेकिन सर कहीं ना कहीं इस वक्त आपने देखा होगा कुछ टाइम से एक अननोन गनमैन की कहानी चल रही है Pakistan में, और Pakistan का कहना ये है कि जी ये भी इंडिया की तरफ से ही किया जा रहा है।
जी, जी।
आप रॉ में ऑफिसर भी रह चुके हैं, आपको लगता है कि भारत इस तरह का कोई काम करेगा?
देखिए, मैं एजेंसी छोड़ चुका हूँ बहुत साल से, लेकिन एक बात मैं कहूंगा, इसमें तीन चीजें आती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि Pakistan के ऐसे इन लोगों को मार रही है क्योंकि वो इनसे तंग आ चुकी है, इनके पैसे दे नहीं पा रही। और कुछ लोग कहते हैं रॉ का हाथ है, और कुछ लोग कहते हैं एक अनिल कपूर की पिक्चर आई थी मिस्टर इंडिया, वो ये काम कर रहा है। और दूसरी तरफ लोग कहते हैं कि आपस में इनके झगड़े चल रहे हैं क्योंकि पैसे Pakistan के पास है नहीं, तो पैसे के चक्कर में एक दूसरे को मारा जा रहा है। लेकिन जो कुछ भी हो, मुझे लगता है कि जो कुछ भी Pakistan के अंदर कोई लोग मारे जा रहे हैं तो Pakistan की जो सफाई हो रही है, Pakistan को तो अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में आप टेररिज्म के ऊपर नहीं चल सकते, टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं कर सकते। और आपके पास अगर ऐसे लोग हैं जिसको इंडिया डिमांड कर रहा है तो इंडिया को दे दो, पीस कर लो, क्या इशू है? लेकिन देंगे भी नहीं, करेंगे भी और होगा भी और ये चलता भी रहेगा।
सर, नई गवर्नमेंट से कुछ होप्स हैं आपको, जो नई गवर्नमेंट Pakistan में आई है?
देखिए जी, कोई होप्स नहीं है। देखिए ऐसा है, जब इंडिया की जो गवर्नमेंट आती है ना, चाहे मोदी की गवर्नमेंट हो चाहे पहली गवर्नमेंट हो, हमारे यहाँ पे किसी की इंटरफेरेंस नहीं होती। गवर्नमेंट चलाते हैं, अपना काम करते हैं। और जब गवर्नमेंट आती है, उसका प्राइम मिनिस्टर जब ओथ लेता है तो प्राइम मिनिस्टर नेशनल इश्यूज पे बात करते हैं कि नेशन को क्या प्रॉब्लम है, क्या इकोनॉमिक सिचुएशन है, क्या कुछ है। अब जब आपके नए प्राइम मिनिस्टर ने गद्दी संभाली तो पहले तो इनकी जुबान लड़खड़ा जाती है, प्राइम मिनिस्टर कहने के बजाय लीडर ऑफ अपोजिशन कह देते हैं अपने आप को। और पीएम मोदी ऐसी गलती नहीं करते। पीएम मोदी ने जब 2019 की बात है, एक जी ट्वेंटी की समिट अटेंड करने गए थे ब्यूनस आयर्स के अंदर, वहां पे बावन घंटे रहे या चौवन घंटे रहे, और चौवन घंटे के अंदर उन्होंने 48 मीटिंग की, 48 अलग-अलग लोगों से मिले, एमबीएस से भी मिले, प्रेसिडेंट ट्रंप से भी मिले, लेकिन ना तो उनको गलती हुई किससे बात कर रहा हूं, ना उनकी जुबान लड़खड़ाई। लेकिन Pakistan के जब लीडर्स की जुबान लड़खड़ा जाती है तो आप क्या सोचते हैं इनको? और देखिए जब इनकी स्पीच आई तो क्या कहा इन्होंने, ये पैलेस्टीन की बात की, इन्होंने कश्मीर की बात की, तो क्या ये कश्मीर ले सकते हैं? क्या कश्मीर Pakistan का हो सकता है कभी? फिर तीसरी बात इन्होंने की कि जी हमारी जो कंट्री है, जो हमारा पार्लियामेंट है, ये लोन पैसे से चल रहा है। जब आपने इतना पैसा लोन का देना है, प्रॉब्लम आपकी इकोनॉमिक है, लोगों की प्रॉब्लम है, तो उस पर ध्यान दीजिएगा। आप देखिए पीएम मोदी क्या कभी Pakistan की बात करते हैं? <coughs> पीएम मोदी सुबह चार बजे उठते हैं, योगा करते हैं, और योगा करने के बाद वो डिफरेंट इश्यूज पे बात करते हैं, जगह जगह चले जाते हैं, जहां भी कोई प्रॉब्लम हो पीएम मोदी पहुंच जाते हैं। इस टाइम पे कलकत्ता गए हुए हैं और फिर उसके बाद तमिलनाडु जाएंगे, फिर तेलंगाना जाएंगे। वो जहां जाते हैं वहां पे प्रोजेक्ट्स को ओपन करते हैं, हजारों करोड़ खर्च करते हैं पीएम मोदी देश की भले भले के लिए, देश के लोगों के भले के लिए, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन 140 करोड़ है, हम उसका ख्याल रख रहे हैं। और हम लगी है कि हमारे यहाँ पे पीएम मोदी जैसे आदमी आए हैं, इनको एक लोग कहते हैं अवतार हैं, जिनके पास इतनी एनर्जी है और ये सुबह सुबह उठ करके चार बजे योगा करते हैं। उसी तरीके से जो योगी हैं यूपी के चीफ मिनिस्टर, वो साढ़े तीन बजे उठ जाते हैं और योगा करते हैं। आप देखिए कितनी पावर है योगा के अंदर। जो लोग योगा करते हैं, मैं तो नहीं करता, खैर मेरी वाइफ योगा करती है, तो उनके अंदर एनर्जी बहुत होती है। ये कहीं जाते हैं तो कोई ऐसा नहीं है कि शराब पीते हैं या कहीं पे आए दस दस दिन भूखे रहते हैं।
अगर कोई इनका इम्पोर्टेंट इवेंट हो। तो ये मतलब अगर Pakistan के अंदर लोग या Pakistan की गवर्नमेंट ध्यान दे अपने लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन के ऊपर, ध्यान दे वहाँ की सिचुएशन के ऊपर और फजूल पैसा ना खर्चे, करप्शन ना करे, तो मुझे लगता है Pakistan भी हिंदुस्तान की तरह आगे बढ़ जाएगा। लेकिन हमारी कंट्री के अंदर मैं ये नहीं कहता करप्शन नहीं है, बहुत से लोगों ने करप्शन की, लेकिन ज्यादातर प्राइम मिनिस्टर जो इंडिया के थे वो पॉजिटिव थे। और अगर पीएम Modi की बात कीजिए या इंदिरा गांधी की बात कीजिए, जो इनका इंडिया को कंट्रीब्यूशन है किसी का नहीं है। और ये दोनों बड़े एनर्जी वाले लोग थे, देश का सोचते थे, Pakistan का नहीं सोचते थे। और Pakistan का जो प्राइम मिनिस्टर बनता है सबसे पहले देश का सो इंडिया का सोचता है कि इंडिया को कैसे तंग करे। तो ये जो डिफरेंस है दोनों कंट्री के बीच में, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। और यहाँ पे खाई बन गई इस वजह से। पचहत्तर साल के अंदर क्या हुआ, क्या कोई प्रोग्रेस हो पाई? <coughs> ये जरूर है जब नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे तो 2015 के दिसंबर के अंदर पीएम Modi वहां गए थे और 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी गए थे पीस के लिए, रिलेशंस को इम्प्रूव करने के लिए। लेकिन जब आप कश्मीर कश्मीर करोगे तो क्या तो आप कश्मीर ले लो, अगर आप में हिम्मत है तो ले लो कश्मीर, नहीं है संभाल सकते तो इंडिया को दे दो, तो पीस हो जाएगी। तो ये जो सिचुएशन बनी है दोनों कंट्रीज के बीच में, इसकी वजह से मुझे नहीं लगता कोई सिचुएशन बन पाएगी। और दूसरी बात है कि यहाँ जब भी सिचुएशन खराब हुई इंडिया के अंदर, इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी, उसके बाद जब इलेक्शन हुए, इंदिरा गांधी इलेक्शन हार गई तो लोगों ने कहा तो पावर नहीं देगी, पावर भी दे दी, हमारी आर्मी तो बीच में नहीं आई, हमारी कोई एजेंसीज बीच में नहीं आई। और अगर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी की बात करो, वो सिर्फ गवर्नमेंट के डायरेक्टिव पे काम करते हैं, इंडिपेंडेंट कोई काम नहीं करते वो, और कोई उनकी कोई सिचुएशन नहीं है, उनके पास कोई पावर नहीं है। तो जो दोनों कंट्रीज के बीच में जो डिफरेंस है या इश्यूज हैं, वो इशूलेस इश्यूज हैं। इश्यूज हैं लोगों की पावर, लोगों की इकोनॉमिक इकोनॉमिक कंडीशन कंट्री के अंदर कैसे उसको अपलिफ्ट किया जाए। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ ध्यान दोगे तो फायदा तो आपको कोई होने वाला नहीं है।
बिल्कुल ऐसा ही है सर, लेकिन लोग समझ जाते हैं, लेकिन हमारी जो गवर्नमेंट्स आती हैं सर, उसकी क्या वजह है कि जब ये लोग पावर में होते हैं तब ये भारत के खिलाफ बात करते हैं और जब ये गवर्नमेंट में से निकल जाते हैं तो ये भारत के फेवर में बात करते हैं। इमरान खान की एग्जांपल हमारे सामने है।
बिल्कुल ठीक बात है। देखिए बेसिकली क्या है, जब ये पावर से बाहर होते हैं ना, सिचुएशन अलग होती है, तो ये सोच पाते हैं। जब पावर में आती है तो इनके दिमाग में पावर घुस जाती है, अब कहते हैं बहुत बहुत पावरफुल हूँ। और जब ज्यादा पावर आ जाती है इनके दिमाग में तो इनको गद्दी से हटा देता कोई। जैसे मैंने मिस्टर इंडिया की बात की, जो अनिल कपूर की पिक्चर थी, उसी तरीके से एक अननोन पावर है Pakistan के अंदर, इनको पावर से हटा देती है और फिर ये कोई जेल में चला जाता है, कोई फॉरेन भाग जाता है। हमारी कंट्री में कोई प्राइम मिनिस्टर जेल में नहीं गया, हमारी कंट्री में से कोई प्राइम मिनिस्टर इंडिया से भागा नहीं।
Pakistan में होता है ये, इंडिया में नहीं होता ये।
सर हमारे यहाँ तो फांसी भी लगा है और आज जो है हमारी कोर्ट्स ने ये कहा है कि उनको फ्री ट्रायल नहीं मिला था ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को, आज ही ये फैसला आया है।
देखिए देखिए, अगर आप मेरी तरफ से बात करें, मैं कि इसमें कुछ कहना नहीं चाहूँगा इसके ऊपर, लेकिन एक बात कहूँगा कि उनको फांसी देने के पीछे किसका हाथ था?
हम्म।
कोई फॉरेन पावर थी उसके पीछे, जो उनको वहां से हटाना चाहती थी। इंडिया के अंदर हम फॉरेन पावर की सुनते नहीं, आपने देख लिया मोदी के टाइम में यूएस ने प्रेशर डाला तो इंडिया ने कहा जी हम तो तेल लेंगे रशिया से, क्योंकि पॉलिसी हमारी इंडिपेंडेंट है। और मैं आज से नहीं कह रहा, शुरू से इंडिपेंडेंट पॉलिसी है, जवाहरलाल नेहरू से के टाइम से इंडिपेंडेंट पॉलिसी है। ठीक है, हम कई बार प्रेशर में आ जाते हैं किसके, लेकिन अब जो गवर्नमेंट है, क्योंकि इंडिया स्ट्रांग हो रहा है, तो ना तो हम किसी का प्रेशर झेलते हैं ना किसी का प्रेशर सुनते हैं। इंटरेस्ट इंडिया का है, वो कहते हैं आप रशिया को छोड़ दो। भाई हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा रशिया को कैसे छोड़ दें, हमारे 60% आर्म्स तो रशियन है, आपने तो हमें हम प्लेन मांगे थे, आपने प्लेन नहीं दिए, टैंक मांगे टैंक नहीं दिए, मजाक उड़ाया हमारा। आप सेवन फ्लीट लेकर के इंडिया के सामने आ गए जब 71 का वार हुआ, तो रशिया उस टाइम पे हमारे साथ खड़ा था, हम उसको कैसे छोड़ दें? तो जो दोस्ती होती है उसको मेंटेन भी करना पड़ता है। और रशिया कभी इंडिया के इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर भी नहीं किया। यूएस ने कोशिश की इंटरफेयर करने की, लेकिन रशिया ने कभी इंटरफेयर नहीं किया। फिर आप अपनी कंट्री चलाइए, हम अपनी चलाएं। देखिए दोनों कंट्रीज के बीच में डिफरेंसेस होते रहते हैं, कुछ इश्यूज आते हैं, उनको अपना इंटरेस्ट देखना, हमको अपना देखना और उसको रिजॉल्व करना पड़ता है और समझना पड़ता है एक दूसरे की प्रॉब्लम, एक दूसरे के इश्यूज को। और अल्टीमेटली यूएस को भी समझ में आ गई कि इंडिया के अपने इंटरेस्ट हैं, उसको इग्नोर नहीं कर सकता। और तभी देखिए आप जब यहाँ पे कोविड आया तो बहुत सी कंट्रीज तो डूब गई, Pakistan भी डूब गया, श्रीलंका भी डूब गया, लेकिन इंडिया खड़ा रहा और इंडिया ने पूरे वर्ल्ड को वैक्सीन भी दी और आज भी इंडिया पूरे वर्ल्ड की हेल्प कर रहा है।
बिल्कुल।
श्रीलंका प्रॉब्लम है तो इंडिया उसके सामने खड़ा हो गया, उसके साथ खड़ा हो गया। तो इंडिया जहां भी जरूरत होती है चला जाता है। बड़ी कंट्री है, बड़े इंटरेस्ट है, बड़े हमारे सोच है। और इसीलिए अगर पाक-, Pakistan इंडिया के साथ रिलेशन अच्छे रखता, किसने ट्रेड बंद की? इमरान खान ने क्या कर लिया ट्रेड बंद कर? क्या हमारा नुकसान हुआ? कुछ हमारे टमाटर नहीं बिके तो क्या हो गया? हमारे यहाँ तो वैसी बड़ी कंजम्पशन है टमाटरों की। नुकसान तो Pakistan वालों का हुआ, नुकसान हुआ वहां की जनता का, इमरान खान को कोई नुकसान नहीं हुआ।
हम्म।
नुकसान वहां की जनता का हुआ। जहां पे इंडिया के अंदर 20 किलो रुपए 20 के, के टमाटर थे तो वहां पे 200 रुपए बिकने शुरू हो गए, क्योंकि पाकिस्तानियों को बड़ा शौक है इंडिया की तरफ तरह से टमाटर खाने का और करी कुरी खाने का। मैंने देखा, जैसे मैं दुबई में गया था तो वहां पे जितने भी कुक थे पाकिस्तानी थे, और जिस तरीके से हमारे यहाँ पे पंजाब में डिशें बनती है उसी तरीके से पाकि-, यूएई में बनती थी, और उसी तरीके से Pakistan के अंदर।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और NK Sood साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जैसे कि सूद सर ने बात की ना सिर्फ Pakistan के बारे में, Pakistan को उसकी औकात दिखाई, बल्कि बात की भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में कि कैसे उनके अंडर भारत और ज्यादा मजबूत हुआ है और Pakistan की अब औकात नहीं है कि भारत की तरफ आंख उठा सके। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।